Hello everyone, welcome back again. I hope you doing well. और आज दिन है Sunday का। Sunday को मैं थोड़ा लेट ही उठती हूँ। Sunday का रूटीन मेरा लगभग छः साढ़े छः इस तरीके का रहता है और आज समय इस समय हो रहा है साढ़े छः। और जैसे ही मेरे गेट खुलने की आहट हुई वैसे ये सारी गायें आसपास ही रहती हैं, तो फटाफट ये आ गई। और डेली का उनका रहता है कि मतलब जैसे गेट खुला वैसे ही आ जाती हैं। और ये मतलब बहुत ही अच्छी बात है कि दरवाजे की जैसे गेट की आहट मिलती है वैसे ही गाय सामने आ जाती हैं। खैर गाय को जो भी देना था मैं दे के आ गई। और कल था सैटरडे, तो सैटरडे को अक्सर मेरी सब्जियों की शॉपिंग होती है, तो वो सारी सब्जियां ले आई थी और इस तरीके से मैंने रख दिया था, अरेंज नहीं किया था कल। तो आज मैं इन्हें सही से अरेंज भी करने वाली हूँ। जिनको कट करके रखना है तो कट करके भी रखूँगी, और जो मुझे यूज़ में है जैसे हरी मिर्च, अदरक और ये सब चीज़ें जो मैं पीस के रखती हूँ वो मैं पीस के भी रखूँगी। और बाकी क्या कहते हैं सब्जियों को अच्छे से वॉश करके पंखे के नीचे सुखा के फटाफट मैं फ्रिज में लगा दूँगी। और आज मतलब बहुत सारा काम है, फ्रिज भी अच्छे से साफ़ करना है, थोड़ा सोफ़े वोफ़े को भी अरेंज करना है। तो आज Sunday का दिन ऐसे ही जाने वाला है। और आज एक और अलग बात है, मेरे बच्चों का आज भी स्कूल है, Sunday को भी है। जी हाँ, और बच्चों ने एक्चुअली लिया है, एनुअल फंक्शन में पार्टिसिपेट करा है, तो जिसकी प्रैक्टिस के लिए बच्चों को जाना है, तो मुझे वो भी काम करना है। और बच्चों का स्कूल है साढ़े साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे का। तो ये सब नहाने धोने में लगे हुए हैं, तब तक मैं अपनी सारी सब्जियां जैसे मुझे रखना है, मटर वटर छील छाल के वो मैं रख लूँगी। और बच्चों को नाश्ते में मैं दूँगी पोटैटो का सैंडविच बना रही हूँ, वो फटाफट सिंपल सा बन जाएगा और इस यही मैं बच्चों के लंच में भी रख दूँगी और हम लोगों के भी नाश्ते के लिए यही हो जाएगा। Sunday को अक्सर मैं थोड़ा-सा मतलब फ्री रहने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि सारा मतलब हफ्ते के छः दिन हम लोगों को देखो काम करते करते हो जाता है और कभी-कभी अपने को भी थोड़ा-सा टाइम देना चाहिए और इम्पोर्टेंस भी देनी चाहिए। तो अक्सर जैसे मैं करती हूँ ना, एक दिन पहले की प्लानिंग करके रखती हूँ कि कल मुझे क्या बनाना है, नेक्स्ट डे क्या बनना है, तो वैसे ही मैं चलती हूँ और वैसे ही मैं बनाती हूँ। अचानक बच्चों ने देख लिया ना छोले भीगे रखे हुए हैं, तो फटाफट ये फरमाइश हो गई कि आज छोले भटूरे बन जाएं, लेकिन फिर मैंने उनको मना कर दिया। एक्चुअली देखो बन तो जाता, कोई दिक्कत नहीं होती, बस मुझे बॉयल करना था और भटूरे का आटा लगाना था। मैंने जानबूझ के उनको मना करा। कारण बस ये है ना, कभी-कभी अपने लोगों को मतलब बच्चों लोगों को या कोई भी हो, मना भी करना आना चाहिए। क्योंकि मेरा प्लान था बहुत ही सिंपल लंच बनाने का और ये भी बच्चों की ही फरमाइश थी और उनका ही मनपसंद था, लेकिन मैंने सोचा नहीं, मैंने जो तैयारी करी है, जो मैंने अपना माइंड मेकअप किया है वही मैं बनाऊंगी, बाकी और चीज़ें नहीं बनाऊंगी। तो चिली पनीर और फ्राइड राइस आज लंच में बनने वाला है।
और यहाँ मैंने मक्खन भी निकाल लिया था और आपने देखा ना आइस क्यूब में, आइस ट्रे में मैंने मक्खन को सेट कर दिया है और ये मक्खन मेरे कान्हा जी के भोग के लिए इस तरीके का क्यूब बना के मैं रख दूँगी, जिससे भोग लगाने में काफ़ी आसान होगा। और यहाँ फटाफट मैंने फ्रिज को साफ़ कर दिया। फ्रिज एक्चुअली मेरी ना बहुत गंदी हो गई थी, दिवाली को मैंने साफ़ करी थी, उसके बाद मैंने साफ़ नहीं किया था, तो अच्छे से अंदर बाहर मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया उसे। उसके बाद मैंने सारी सब्जियाँ लगा दी और अब मैं नहा धो के सारी क्लीनिंग करके नहा धो के बस किचन में फटाफट आ गई और मुझे लंच भी बनाना था, क्योंकि एक बार अगर लंच बना के रख दो ना तो फिर और भी काम मतलब आसान हो जाते हैं और भी समय मिल जाता है। लेकिन और समय एक्चुअली आज Sunday है ना, तो मैं कोई ना कोई वेब सीरीज़ या कोई कुछ भी अपने पसंद का जो मुझे काम करना होता है तो वो मैं करती हूँ। और Sunday है तो बच्चे जैसे स्कूल से आ जाएंगे साढ़े ग्यारह बारह बजे के बाद में, तो लंच भी मेरा बन जाएगा, मैं भी फ्री हो जाऊंगी और बच्चे भी थोड़ा फ्री हो जाएंगे। तो हम लोग एक वेब सीरीज वॉच करने वॉच करने वाले हैं, तो जिसमें मेरा दो तीन घंटे ही जाएगा। तो इससे अच्छा है कि जब तक बच्चे आएँ तब तक मैं अपना लंच बना दूँ। इसीलिए मैं बिल्कुल भी बैठी नहीं सुबह से, क्योंकि Sunday है तो लेट ही थोड़ा उठी थी और फिर उसके बाद अगर बैठ जाती तो फिर और लेट हो जाता और जो मेरा थोड़ा सा मी टाइम आप कह लीजिए वो है तो वो मुझे ना मिल पाता। और यहाँ पे चिली पनीर बनाने की बिल्कुल तैयारी हो गई और इसकी रेसिपी मैंने पहले भी आपके साथ शेयर करी है, आप अगर रेसिपी चाहिए तो आप वो ले सकते हैं। अच्छा, किसी भी ऑयल को मैं ना मैं इस तरीके से छान के रख लेती हूँ ना तो नैपकिन से, तो इससे जितनी भी इसके अंदर डस्ट रहती है, जो भी रहता है खाने का, जो भी पार्टिकल हमारे ऑयल में तलते समय गिर जाते हैं वो बिल्कुल निकल जाता है और हमारा जो ऑयल होता है ना बचा हुआ बहुत ही साफ़ हो जाता है और दोबारा भी इसे अच्छे से हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ फटाफट मैंने सब्जी बनाने की तैयारी कर दी और ये मेरा जिंजर गार्लिक पेस्ट है, बिल्कुल सिंपल से मैं बनाऊंगी और इसकी तैयारी मैंने कल ही कर करके रख दी थी, सब्जी वगैरह कल ही चॉप करके मैंने रख दी थी। तो फटाफट मैंने इसमें गार्लिक और जिंजर का पेस्ट डाल दिया, अनियन डाल दिए और जो जो भी शिमला मिर्च है, स्प्रिंग अनियन है, ये सारा डाल के और सारी सॉसेस वगैरह डाल के मैं अच्छे से भून लूँगी, इसे पका लूँगी। फिर उसके बाद जो भी कॉर्नफ्लोर का जो सैलरी बना के डालते हैं, घोल बना के डालते हैं, वो भी ऐड कर दूँगी। और पनीर भी मतलब मेरा फ्राई हो चुका है तो फटाफट बन जाएगा। और एक तरफ मैंने राइस भी चढ़ा दिए थे तो राइस भी बन जाएगा। जैसे ही सब्जी होगी वैसे ही चिली पनीर जैसे ही बन जाएगा और वैसे ही मैं अपना फ्राइड राइस भी बना लूँगी। तो इस तरीके से बिल्कुल भी मल्टीटास्किंग करते हुए बिल्कुल भी मेरा टाइम वेस्ट नहीं जाएगा और मेरा सारे काम फटाफट हो जाएंगे।
देखो, हम लेडीज़ों का काम रहता है घर के सभी मेंबर्स की फरमाइश पूरी करने का, लेकिन कभी ये भी रहता है ना कि कभी अपने हिसाब से भी काम करें और जिससे कि हमें अपने लिए भी टाइम मिल जाए। मुझे लगता है हर किसी को ऐसा करना भी चाहिए, क्योंकि एक दिन हफ्ते में जैसे Sunday हर किसी की छुट्टी होती है तो एक दिन थोड़ा रिलैक्स मोड में हम लोगों को भी रहना चाहिए। ये देखिए, इतना सारा ऑयल में जो भी डस्ट थी इतनी सारी निकली और ये ऑयल देखो बिल्कुल छान के बिल्कुल सही हो गया और इसे दोबारा भी यूज़ में ला सकते हैं। और मेरी देखिए चिली पनीर बन गई थी और उसके बाद राइस भी मेरे बन गए थे। अब इनका थोड़ा सा फ्राई राइस बना लूँगी और फ्राई राइस बनाते समय मैं सोया सॉस का मतलब यूज़ नहीं करूँगी। बहुत मतलब कम ही मैं जिसमें बहुत ज़रूरी होता है उसी में ही सोया सॉस मैं डालती हूँ। और वैसे घर की बनी हुई चटनियाँ मैं रखती हूँ फ्रिज में स्टोर करके, वह जैसे मीठी चटनी हुई या नारियल की चटनी हुई, पीनट की चटनी हुई और हरे धनिया की चटनी हुई, ये सारी चटनियाँ मैं फ्रिज में स्टोर करके रखती हूँ। सॉस वगैरह कम ही देना प्रेफर करती हूँ बच्चों को, क्योंकि आजकल वैसे भी इतना जंक फूड चल गया है, हर किसी में सॉस वगैरह पड़े ही रहते हैं। तो ज़्यादातर मैं कोशिश करती हूँ अपने घर की बनी हुई चटनी देने के लिए। तो यहाँ फ्राई राइस की मेरी सारी सब्जियाँ भी देखिए वो पक गई थी, हल्का सा बस इन्हें मैंने फ्राई करा। वैसे मैंने चॉपर में ही चॉप करा था, तो चॉपर में अच्छे से चॉप हो जाती हैं सब्जियाँ, तो ज़्यादा नहीं करना होता है। और फ्राई राइस जितने भी राइस बने थे, जितनी मुझे नीड है उतनी डाल लूँगी। और हस्बैंड ज़्यादा ये सब चीज़ें पसंद नहीं करते, तो उनके लिए अलग से मैं निकाल के रख दूँगी फ्राई राइस। अच्छा, स्कूल से आने के बाद बच्चों को पता नहीं भूख लगाई, और क्योंकि लंच देखो स्कूल में सब लोग शेयर करके खाते हैं ना, तो थोड़ा बहुत शेयर में चला जाता है। तो आते ही उन्होंने सबसे पहले मैगी बनाई, तो मैगी भी अच्छे से खा लिया था। तो लंच अभी फ्राई राइस वगैरह उन्होंने कह दिया कि ज़्यादा नहीं बनाना, बस थोड़ा ही बनाना। तो मैंने ज़्यादा नहीं बनाया है, जो भी बचा है वो थोड़ा सा स्टोर करके फ्रिज में रख दूँगी, शाम को काम आ जाएगा। घी मेरा सुबह ही हो गया था और घी को भी मैं अभी मतलब गर्म जम गया था एक्चुअली ये, तो टाइम नहीं मिला, तो घी को भी मैंने अभी उसको छान के जहाँ रखना था वो रख दिया वहाँ पर। सारा काम ख़त्म हो गया धीरे धीरे। और फिर उसके बाद मैंने प्लेटफॉर्म को साफ़ करना, सिंक में बर्तन पड़े, काफ़ी सारे बर्तन निकल आते हैं, कोई भी काम करो बर्तन बहुत जल्दी निकल आते हैं, और ठंड के समय बर्तन धुलना तो बड़ा समझो टास्क रहता है। <laughs> तो यहाँ पे जितने भी निकलते हैं ना, मैं हाथ के हाथ धोती रहती हूँ, तो इससे सिंक भरता नहीं है और थोड़ा सा टेंशन फ्री रहते हैं ना। जब सिंक में बर्तन बहुत ज़्यादा दिखते हैं ना तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो जैसे ही मैंने बर्तन वर्तन धुले, वैसे मैंने रोटी भी सेक ली। हम लोग तो फ्राई राइस और चिली पनीर खाएंगे और हस्बैंड चिली पनीर और रोटी राइस वगैरह लेंगे। तो उनके लिए रोटी सेक ली, गाय के लिए रोटी सेक ली। तो इस तरीके का काम करते करते मेरा काम अच्छे टाइम पे निपट गया था। ग्यारह बज गए थे मुझे ये सब करते हुए। और आज मैंने हेयर वॉश नहीं करा क्योंकि कल मैं ऑयलिंग नहीं कर पाई थी हेयर में अपने, तो आज अभी मैं ऑयलिंग कर रही हूँ। तो सारा दिन ऐसे ही रहेगा और नेक्स्ट डे मंडे को मैं मतलब अपने हेयर वॉश कर लूँगी। और मुझे अभी लगाना हीना भी, एक्चुअली ठंड बढ़ रही है, अगर टाइम से हीना लगा लेंगे तो ठीक है, नहीं तो फिर ज़्यादा ठंड में मैं हीना नहीं लगाती हूँ क्योंकि फिर सर में मेरे दर्द होने लगता है और ग्रे हेयर भी काफ़ी हो गए हैं। तो अब कल तो मैं हेयर वॉश करूँगी, फिर ट्यूसडे या वेडनेसडे को मैं हीना भी अप्लाई करूँगी अपने हेयर में। अच्छा, बहुत लोगों को ना बिल्कुल ब्लैक बाल पसंद है तो हीना में इंडिगो वगैरह मिक्स करके लगाते हैं। मुझे ज़्यादा ब्लैक बाल नहीं पसंद है, मैं थोड़ा सा बरगंडी कलर ही मुझे अच्छा लगता है, तो वही मैं बरगंडी कलर वाली हीना जो भी है, जैसे भी जैसा मेरा तरीका है बनाने का, वो मैं नेक्स्ट ब्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी किस तरीके का मैं अपना हीना बनाती हूँ। और फिर फ्रेंड्स इसी के साथ ब्लॉग को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए till then take care, bye bye.